Hello everyone, मैं हूँ श्रेया और आईए जानते हैं Big Boss Updates Big Boss फैन्स को इस बात का अंदाजा था कि Big Boss के घर से कोई सिंगल कंटेस्टेंग बाहर होने वाला था लेकिन जब Big Boss ने यही खबर घर में रह रहे हैं कंटेस्टेंग को दी तो सभी का रियाक्शन देख नहीं लाया था जी हाँ, Big Boss का कल का एपिसोड ड्रामे से भरा हुआ था वेल अगर आपने कल का ये एपिसोड मिस कर दिया है तो कोई बात नहीं क्योंकि हम आपके लिए लेकर आये हैं Big Boss Day 24 के टॉप हाइलाइट्स श्री संद सभा को टास्क में पार्टिसिपेट करने नहीं देते जिसे लेकर उनके बीच कड़ी बहस हो जाती है इस बीच सभा खान भी पहुशती है सोमी कहती है कि मैंने एक बार भी इस गेम में पार्टिसिपेट नहीं किया है इसलिए मैं जाना चाहती हूँ लेकिन श्री नहीं मानते जिसके बाद दोनों बहनों और श्री के बीच काफी लड़ाई होती है दूसरी तरफ दिखाया जाता है कि सोमी और श्रीस्टी टास्क को लेकर चर्चा करती है इस बीच उनकी दोस्ती में दरार आती हुई नजर आती है दरसल श्रीस्टी सोमी से पूछती है कि आपने टास्क में मेरा सपोर्ट क्यों नहीं किया इस पर सोमी कहती है मेरे लिए टीम भी जरूरी है ऐसे में स्रीस्टी कहती है ठीक है फिर अब ये गेम में अपने हिसाब से खेलूँगी लेकिन सोमी उनसे कहती है कि उन्होंने उनका सपोर्ट नहीं किया वो इस बात को परसनली ना ले नेहा पैंसे श्रीसंद करणवीर बोहरा पहले से ही नॉमिनेटेड थे कल के एपिसोड में कप्तानी टास्क शुरू रहा और बाद में श्रिस्टी और सोमी बच गए अब बिग बॉस कि घर में कप्तानी के लिए श्रिस्टी और खान बहनों की जोड़ी टक कर लेगी बिग बॉस ने कल एविक्षन को वीकेंड का वार एविक्षन बताया बिग बॉस ने मिड इविक्षन की बात कही जिसके बाद नेहा करनवीर और श्री संद को एक्टिविटी एरिया में लाया गया इसके बाद बिग बॉस ने घरवालों से पूछा कि आखर उनके हिसाब से कौन बिग बॉस के घर में रहने की काबिल नहीं है और उसी इसी वक्त निकाल देना चाहिए जिसके बाद घरवालों ने आपस में बातें करनी शुरू कर दी बिग बॉस ने कहा नॉमिनेशन प्रक्रिया की शुरुवाद देपेका ककर से होगी वेपेका ने श्री संद को बिग बॉस के घर में रहने के काबिल नहीं समझा हाला कि उन्होंने कहा कि वो श्री संद का नाम इस ले ले रही है क्योंकि वो घर में नहीं रहना चाहते इसके बाद बाकी घर वालों ने भी नॉमिनेटेड हुए कंटेसंस के खिलाफ अपना फैसला सुनाया दीपकुर्वशी, जसलीन, सबा सूमी, सुर्भी, रोमिन्स, श्रिस्टी ने नेहा को नॉमिनेट किया और सुरब शिवाशीस के मताबिक श्री संथ इस घर में रहने के काबल नहीं थे बिग बॉस ने बाकी घर वालों की राय जानने के बाद इस हफते श्री संथ को घर से बेगर कर दिया वेल अगर आप इस खबर से शौक हैं तो जान लीजिए कि श्री संथ कहीं और नहीं गये है बलकि सीक्रेट रूम में भेजे गये है श्री संथ सीक्रेट रूम में जाते हैं और अनुप जलोटा से बिल कर कहते हैं कि उन्हें देखना है कि आखर घर में क्या चल रहा है क्योंकि दिपेका ने मुझे सौरी कहा है वहीं श्री संग को नॉमिनेट करने के बाद दिपेका पर सुर्भी का गुस्ता भड़क गया सुर्वे का कहना था कि कम से कम देपिका श्री संग के साथ अपनी दोस्ती तो नी भाती वहीं देपिका श्री संग के जाने के बाद रोती रहती है उन्हें लगता है कि उन्हें की बज़े से श्री संग गए है लेकिन नेहा उन्हें समझाती है कि वो गिल्टी फिल ना करे वेल तो ये थे बिग बॉस डे 24 के टॉप हाइलाइट्स अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए इस पर कमेंट कीजिए और आसे अबडेट्स के लिए सबस्क्राइब कीजिए हिंदेराश